Welcome back. So finally अब हमारे Nobel prize 2021 literature के विनर का अनाउंसमेंट हो चुका है और 2021 का literature का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है वो दिया गया है द रॉयल स्वीडिश एकेडमी, एक संस्था होती है जो इसको वितरित करने का काम करती है और इसके द्वारा 2021 का Nobel prize literature के क्षेत्र में अनाउंस किया गया है। और ये पाने वाले व्यक्ति हैं abdulrazak gurnah। abdulrazak gurnah एक व्यक्ति हैं और इन्होंने जो अपनी कृतियाँ लिखी हैं उनके आधार पर इनको नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है। जी हाँ दोस्तों, इनकी जो कृति है वो देखेंगे, इसको हम लोग अंडरलाइन करके फिर पढ़ते हैं। For his uncompromising and compassionate penetration of the effects of colonialism and the fate of the refugees in the gulf between cultures and continents. मतलब इन्हें जो गल्फ कंट्रियों में रिफ्यूजी होते हैं और जो कॉलोनियल औपनिवेशिक व्यवस्था है उसके तहत लोगों की ज़िंदगी में और उनके जीवन में किस प्रकार का बदलाव आता है, इसी पर उन्होंने इसके कल्चर और इससे संबंधित विभिन्न प्रकार की चीज़ों पर अपनी रचनाओं में इसको चित्रित किया है और इसी के लिए उनको Nobel prize 2021 जो कि literature के क्षेत्र में दिया गया है। थोड़ा सा इनके बारे में और डिटेल यहाँ पर दिया गया है और इनके बारे में बताया गया है कि जो literature के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है उसमें इनकी जो चित्र है आप देख रहे होंगे abdulrazak gurnah, और ये व्यक्ति हैं, इन्हीं को ये तंजानिया के हैं मूल के, लेकिन यूनाइटेड किंगडम में रहते हैं और वहीं पर रह कर के जो साहित्य है साहित्य सृजन में अपना काम करते हैं। और इनकी ये अमूल कृतियाँ इन सभी क्षेत्रों, रिफ्यूजी हों चाहे कॉलोनियल व्यवस्था हो, इन सब पे आधारित है और इसी में उनके योगदान के लिए उनको 2021 का Nobel prize literature के क्षेत्र में दिया गया। तो फाइनली हमारे चार जो, जो अनाउंसमेंट थे वो हो चुके हैं। इसमें आप देखेंगे लव now literature का हो चुका है। अब नेक्स्ट डे यानी कल फ्राइडे को पीस का होगा और उसके बाद मंडे और इसके बाद आगे जाके जो भी हमारा फाइनली है दो और बचे हुए हैं पीस और इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक साइंस, इनके भी हम आगे आप लोगों को डिस्कस करेंगे। तो आपके जो नोबेल पुरस्कार शांति के क्षेत्र के हैं और उसके बाद इकोनॉमिक्स के, वो अगले दिनों वीडियो आएंगे। और फाइनली जो अभी literature का है उसके बारे में हम लोगों ने देख लिया है। abdulrazak gurnah एक व्यक्ति हैं, इसको आप लोग याद रखेंगे। और कॉलोनियल और गल्फ कंट्री में जो रिफ्यूजियों की, ए, समस्या है इस पर आधारित इनके विभिन्न प्रकार के लेखों पर, विभिन्न प्रकार की इनकी रचनाओं पर इनको नोबेल पुरस्कार 2021 से नवाजा गया है। तो ऐसे ही नोबेल पुरस्कार और भी करंट अफेयर्स की जो करंट जो इशू रहते हैं उन पर जानकारी लेने के लिए, उनसे रिलेटेड जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। ऐसे ही महत्वपूर्ण विषयों पर आप सबके बीच मैं कंटेंट लेकर आता रहता हूं और I hope कि आप लोगों को ये जानकारी समझ में आई होगी। फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में कल इसी इन्फॉर्मेशन के साथ।